बच्चों यहाँ पर हम कुछ कैरेक्टरिस्टिक फीचर देखते हैं Phylum aschelminthes के। aschelminthes के ऑर्गेनिज्म को roundworms कहा जाता है। बच्चों इनको roundworms क्यों कहा जाता है? क्योंकि जब भी aschelminthes के किसी ऑर्गेनिज्म की का क्रॉस सेक्शन कट किया जाता है ना, तो उस क्रॉस सेक्शन को कट करने पर उस ऑर्गेनिज्म की बॉडी राउंडेड दिखाई देती है, इसलिए इनको roundworms कहते हैं। ये aschelminthes के सारे ऑर्गेनिज्म स्यूडोसिलोमेट होते हैं। सारे फाइलम्स में से ये अकेला फाइलम है जो स्यूडोसिलोमेट कैरेक्टर को शो करता है। तो यहाँ से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है। इनकी डाइजेस्टिव सिस्टम इनमें कंप्लीट होता है और साथ साथ जो मस्कुलर जो pharynx होती है ना, वो मस्कुलर होती है। तो ये भी इंपॉर्टेंट करेक्टर है। कुछ इंपॉर्टेंट जो आते हैं इसमें, उसमें Ascaris है जिसे roundworm बोलते ही बोलते हैं कॉमनली, Wuchereria बैंक्रॉफ्टी जो फाइलेरियल वॉर्म होता है, फाइलेरियासिस डिजीज कॉज करता है, और Ancylostoma ड्यूडेनल जिसे hookworm बोलते, बोलते हैं। धन्यवाद।